हेल्ट फेंट्स मैं हूँ सनमय प्रकाश और आप दिखरें यूटूब चैनल सरकारी जॉब नियूज इस करेंट फॉर स्वीडियू में सबसे इंपॉर्टन टॉपिक है ब्राजिल वाला मुद्धा संसाथ सूप्रिम कोट राश्टपति भावन इन सब पर हमला कर दिया प्रदर्शन कारियों ने दंगा हुआ और जब पर दस तोरफुर हुई है वहांके राश्टपती को पत से हटाने की कोशिश की गई बहुत बड़ी घटना है और इस पर भारती प्रदान मत्री नरेंद मो है जिसे पहली फाइटर महिला पाइलट जो विदेश में योद्यभ्यास करने जा रही है भारत में विदेशी उनिवर्सिटी के कैंपस खुलने जा रहे है योजिसी ने ड्राफ्ट जारी किया है तो इसके बारे में बात करेंगे 17 प्रवासी भारती दिवस उसके पर कई को रहे हैं तीन सब पर चर्चा होगे दोस्तों तो शुरू करते हैं दोस्तों और उससे पहले एक information कि 2022 का जो current force का book है आपके examination के लिए available हो चुका है सरकारी जॉब ने उसके app पर या पर इस वीडियो के description में चेक लेना वहाँ पर link भी available है और ये book जो है उसमें MCQ है और साथ म जिसमें आपको बताता हूँ वीडियो में retail notes भी दिये गए हैं ताकि examination के तियारी आपकी बहतरिन हो सके और इसके लिए आप एक membership भी ले सकते हैं उसके जरीए आपको मिलता है PDF पिछले सालों के भी और अगले एक साल तक और mock test और test series तमाम examination के लिए वो आप दे सकते हैं books म में छूट भी मिलती है तो description चेक कर लेना आप ही के लिए बहतरिन content त्यार किया गया है तो अब चलते हैं मुद्दे पर तो question होगा पहला दक्षिनी अमेरिका महादूब के किस देश के संसर्थ सुप्रिम कोर्ट और राष्टपती भावन पर प्रतुशन कार्डियों ने घ देख रहे हैं और भारती प्राइम मिर्श्टर ने इसको condemn किया है इस पूरे मुद्दे को समझते हैं उससे पहले देखते हैं मैप ठीक है मैप के जड़ी ही समझेंगे प्यारा भारत है और ब्रजिल कहां पर है ब्रजिल है दक्षनी अमेरिका जो महादेश है वहाँ पर औ और इसी के राश्टपती अब ही कौन है लूला है और पूर्व राश्टपती बुल सोनारो और यही के राज़धानी है ब्रजीलिया और यह पुरा जो सत्ता का केंद्र है यह देख रहे हैं आप यहां संसध है सुप्रिम कोट राश्टपती भावन और तमाम मंत्राले हैं यह वाला जो हिस्सा है यह है निशनल कॉंग्रेस कहिए उसको यह कह सकने हैं संसत यहाँ वाला हिस्सा है इधर दूसरी तरफ जो है वो है राश्टपती भावन और यहाँ पर यह सुप्रिम कोट है तो पब्लिक जो है यही पर भीड लगा के पहुँच गे बहुत बड़े प सुनारों तो उसके समर्थकों ने राश्टपती भावन नेशनल कॉंग्रेस यानि संसद और सुप्रिम कोट पर कब हमला बोल दिया आठ जैन्वरी को राश्टपती लूला वो उस वक्त वहाँ नहीं थे और वो बालवाल बचे क्योंकि हजारों हजारों के संख्या में भी लेट प्रूफ कांच लगे थे उसे जबर्दस्ती बहुत जोड लगा कर तोर चाला गया वहाँ ठीक है और राश्टपती लूला वो इस हिंसा के लिए बलसोनारों को जिम्मिदा ठारा रहे हैं और यह जो घटना हुई है इसको लेकर पुरी दुनिया में चर्चा है कि संसद में जिसतर से हमला हुआ था टरंप के समर्थकों का उस तरह की तुलना की गई है इस वक्त ठीक है तो यह बहुत ही जबर्दस्त अजीब और गरीब इस्तिती हुई वहाँ पर जायर बोलसोनारों जो पिछले प्रेसेंट थे उनके समर्थकों ने ब्राजिल की कारतों में बहुत ही नुक्सान किया है और पुलीस में इसके बाद बड़ी मशक्कत की यहां पर आसू गैस और हवाई फारिंग होई रही है और इसके बाद यह दिख रहे हैं यह सुप्रिम कोर्ट के अंदर का हिस्सा है यह मैजरा आपको दिख रहा है जहां पर पूरा अब जह हो गया है और जो जैर बोलसोनारो है ना उनके जो समर्थक है उनका यह कहना था डिमांड यह थी कि सुप्रिम कोर्ट सेना से कहे कि लूला राश्वती पर नहीं रहे यानि लूला को हटा दिया गया लेकिन सुप्रिम कोर्ट में जब इतनी बड़ी तबाही हुई ह यह रहा सुप्रिम कोर्ट वहाँ पर किस तरीके से हुआ है उसके बाद यह देखनों को मिला है कि सुप्रिम कोर्ट ने बहुत ही सक्त विभार अपनाया इन प्रदेशन कारियों के खलाफ और सरकार ने भी वहाँ कि तो यहां के जो राश्टपती है लूडा उन्होंने प्रामिस्ट्र नरिद मोदी ने इस पर क्या क्या हूँ इन्होंने कहा कि ब्रासिलिया में यानि ब्रासिलिया मतलब यह हुआ कि ब्राजिल की राज़ानी तो वहाँ पर सरकारी संस्थानों के खिलाब दंगे और तोरफोर की खबरों से बेहत चिंदित हों सभी को लोकतांत परंपराओं का सम्मान करना चाहिए हम ब्राजील के अधिकारियों को अपना पूरा समर्थन देते हैं नरिंद मुदी प्राइम मिनेश्टर और ये बहुत बड़ी घटना है ये बयान देना भी क्योंकि ये माला जाता है अगर कहीं प्रदेशन हो रहा है कहीं कुछ हो रहा है तो ये उसका आंतरिक मामला मान लिया जाता है लेकिन यहाँ पर चुकि ब्राजील के लोकतंत पर ही एक तरह से हमला हुआ है और जो पूर राश्टपती है जैर बुलसनारों उन्होंने और उनके मत वो सीधे तोर पर तो सामने नहीं आ है लेकिन उनके समर्थकों ने हज़ ब्रजिल में चुनाव हुआ था अक्टूबर 2022 में पिछले सार कई महीन हो चुके हैं और इस चुनाव में लूला ने जीत हासिल किये कितने वोटों से 21,49,000 वोटों से हरा दिया था लूला ने जैर बुलसनारों को और लूला वो राश्टपती पत की शपत भी ले चुके ह पूरा नाम क्या है लूला का पूरा नाम है लूईज इनासियो लूला डा सिल्वा ठीक है तो यह इससे थी हुई है पूरा और बहुत बुरसनारों जो है ना वो लंबे समय से ये दवा कर रहे हैं कि ब्रजिल के चुनाव परनाली है उसमें दोखा दरी हुई है जान भाजी कर रहे थे जैसी टर्म भयानबाजी कर रहे थे उसके बाद किस तारिके से उनके समर्थकों ने वहां अमेरिका में संसर्त पर हम्ला करी दिया था गusan बुस गय थे वैसे इसे थी उसे भी भयानक इसे थी यहाँ पर हम लोगों को देखने को मिल लए ठीक है तो यह कुछ बेसिक बात है यहाँ पर और यह इस तरह का नजारा वहाँ पर दिख रहा है पुरदुनिया के जो नेताओं हैं नेता हैं उन सब ने इस पूरे लूला जो है न वो जो राष्टपती हैं इस वाक्त वो अब मजबूती एक साथ सामने आये हैं और जैर बोलसोनारो को अस्पताल में भरती होना पर आए उन्हों काया कि मेरते वी तकराब हो गई है और मुझे अस्पताल में भरती होना पर आए क्योंकि ये जो डंगे की सिथि थी ये आलोकतांत्रे की सिथि थी उससे जैर बोलसोनारो का जो नैतिक जो बल था नैतिक बल और नैतिक रूप से जो बाते कह रहते वो सब अब उनकी तरप से खत्म हो चुके ठीक है? तो बेसिक बाते आपने समझ ली और ये international relation जो topic है उसके लिए बहुत ही important है चलिए आब आगे बढ़ते हैं अगला कोशन आते हैं और पसंद आ रहो हो तो like बटन जोड़ दबा देना और share कर दिजे तमाम मित्रों को अगला कोशन महत्पूर ने देश की पहली fighter महिला pilot का नाम बता है जिन्हों विदेश में युद्धिभ्यास के लिए चुना गया है विदेश में युद्धिभ्यास करेंगे ये कहां पर होगा कैसे होगा ये युद्धिभ्यास तो इंडिया और जापान के बीच में होना है 12-26 जन्वरी को जापान में आजट किया जाएगा युद्भ्यास और इसका नाम है वीर गार्जिन वीर गार्जिन युद्भ्यास ये जापान में होगा तो इसमें स्कौर्टन लीटर अवनी चतुरुवेदी उनको भी चुना गया है और वो जारी है वहाँ पर अवनी चतु बाद फ्लाइंग ऑफिसर बनी थी ठीक है 2018 में लड़ाकुल जेट विमान जो है मिक 21 वो उड़ा चुकी है स्कौर्डन लीडर के पद पर अभी है और आपको पता होगा कि एरफोर्स की पहली महिला फाइटर पैलेट कौन है अवनी चतुरुवेदी है ओके अगर सवाल हो क राफेल विमान को उराने वाली पहली महिला पैलेट कौन है तो श्यवांगि सिंग है और अगर सवाल हो कि इंडर नार्मी की पहली महिला फाइटर पैलेट कौन है तो अभी लाशा बढ़ाक। चले हब आगे बढ़ते है अगला कोशन लेते हैं उससे पहले फिर से बता उसका करेंट फर्स का बुक अबलेबल है जरूर देखना अगर आपने नहीं ओडर किया डिस्किप्शन में आपके एक्जामनेशन में बहुत काम आएगा अगला कोशन सत्रहवा प्रवासी भारती दिवस सम्मिलन किस शहर में आठ से दस जन्वरी 2023 को आई उत हुआ उन्होंने पट स्पीट किया यहां पर और इसमें आजादी के आंदोलन में जो प्रवासी भारती हैं उनके योगदान को प्रदशित करने के लिए डिजिटल प्रदशित भी लगाई गिये प्रवासी भारती दिवस जनव वो 9 जनवरी को मना जाता है प्रवासी जो भारती हैं जो विदेशों में रहा रहे हैं भारती है उन सब के साथ एक मजबूत जुराओ के लिए यह किया जाता है अच्छा सवाल ये भी हो सकता है कि 9 जन्वरी का महत्व क्या है क्यों इस दिन प्रवासी भारती दिवस मनाये थे तो देखें इसी दिन 1915 में महत्वागादी दक्षिन अफरीका से भारत लोटे थे और इस अवसर का सम्मान करने और जश्ट मनाने के लिए भारत सरकार ने 2003 मे प्रवासी भारती दिवस शुरू करने के गोहुशना की हुई थी इसे से रिलेटेड अगला कोशन लेते हैं 17 प्रवासी भारती दिवस सम्मिलन 2023 में किस देश के राश्टपती डॉक्टर महमद इर्फान अली मुख आती थी है इंपर्टेंट कोशन है आंसर का गोयाना ठीक है यह जो सवाल है न कई तरीके से आपसे पूछा ज़ा सकता है एक्जामनेशन में कि किन है बनाए गया था तो नाम आपको ध्यान में रखना है डॉक्टर महमद इर्फान अली और कहा के राश्टपती है वो तो गोयाना के ठ वो ब्रजिल का परुसी देश है चोटा सा देश है यानि दक्षनी अमेरिका जो महादूइब है उसका है और फोटोग्राफ दिखा दूँ प्राविट नरेंद मुदी के साथ ही यह है राश्टपती गयाना के क्या नाम है इनका फिर से नाम बता दूँ आपको डॉक्टर म मुहमद इर्फान अली और हाँ यहाँ पर एक और नाम लेना बहुत जरूरी है विशेश संबानित अतिथी कौन थे तो सूरी नाम गर्राजी के जो रश्टपती है चंदिका प्रसाथ संतोखी तो वो विशेश संबानित अतिथी थे ओ ओके चले आगे परता है अगला कोश सत्रहवे प्रवासी भारती दिवस संब्लेन 2023 की थीम क्या है थीम बता है आंसर होगा प्रवासी अमरित काल में भारत की प्रगती के लिए विश्वस्निय भागिदार डिस्पोरा रिलाइबल पार्टनर्स फॉर इंडियाज प्रोग्रेस इन अमरित काल ठीक है इस से रिले अगला कोशन लते हैं आएमडी यानि भारत मौसम विज्ञान विभाग उसकी एक रिपोर्ट आई है स्टेट्मेंट ऑन क्लाइमेट ऑफ इंडिया डियूरिंग 2022 तो इसका अनुसार देश में मौसम के अत्यदिक घटनाओं के कारण वर्ष 2022 में कितनी मौते हुई है एक इ मंदित चीजों को बहुत ही धियान रखा जाता है तो इसका अंसर होगा 2227 मौते हुई है 2025 में मौसम यानि एक्स्ट्रीम विदर कंडिशन जो होते हैं उसकी वज़े से ये रिपोर्ट 6 जनवरी को आईमडी ने जारी किये और इसके अनुसार इतनी मौते हुई है और महाराष्ट में 194 और उर्जिसा में भी 194 ओके और किस तरह के वेदर एक्स्ट्रीम वेदर कंडिशन की वज़े से मौते हुई है तो यहां पर यह रहा लाइट्लिंग और जो थंदर स्ट्रॉम है यानि जो बिजली गिरती है और तूफान वगरा आते हैं उसकी वज़े से इ 835 लोगों की मौत हुई है वर्ष 2022 में ठीक है तो पर्यावरण एक इंपार्टन टॉपिक है तो यह रिपोर्ट है इसकी पूरी डिटेल इस विडियोगी डिस्क्रिप्शन में जो पीडियेफ है वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं सरकारी चौप में उसका आप है गोगल यह से डाउनलोड कीजिए और वहां पर आज का कंटेंट जो पीडियेफ है वो आपको मिल जाएगा अगला कोश्च लते हैं आरपी आई ने कुल कितने रुपए के सोबरन ग्रीन बॉंड जारी करने की घोशना जन्वरी 2023 में किये आंसरों का 16,000 करूर रुपए और नियू किष्ट को 2022-30 के लिए जारी किया जाएगा और दूसरा होगा यानि मार्च के बाद या अपरेल या उसके बाद जारी किया जाएगा दूसरा 8,000 करूर रुपए के ठीक है बॉंड क्या होता है अगर सवाल हो तो बॉंड एक फिक्स रिटर्न दिने वाला कि उपने के chances बहुत कम होता है क्योंकि सरकार इसकी गर इंटर होती है अब स्वाल होके gloryn नाम क्यों है green bond क्यों दिखिए मैं जब सरकार किसी bond को जारी करती है तो एक तो उसको sovereign कह जाता है लेकिन जब सरकार green energy या infrastructure को develop करने के लिए bond जारी करती है तो उसे sovereign green bond कह जाता है और इस bond के माध्यम से ius girlfriend रुपए कठा की जाता हूं रकम सके तो यह जो भी फंड इकठा होगा करीब 16,000 करूर रुपए तो उससे सरकार कार्बन उच्छलजन को कम करने वाली जो तमाम योजना हैं उसमें लगाएंगी जैसे सोर्ट पैनल हैं तो इन सब की संख्या काफी प्रती की जाएगी सोलर सिस्टम को बढ़ाने के लिए घ्र्जन जो गरीन है उसके उपियों को बढ़ाने का काम कर जाएगा तो आर्बिया नहीं कहा है कि हम बॉंड जारी करेंगे उसके गवर्णर कौन है आर्बिया के शक्तिकान दास आगे परते हैं अगला कोशन ओडिसा के मुखमतिरी ने बिर्सा मुंडा होकी इस्टेडियम का उधगाटन किया तो कि जिले में इस्तित है आंसरोगा सुन्दरगर सुन्दरगर में उन्होंने एक होकी इस्टेडियम और उसका नाम क्या है बिर्सा मुंडा होकी इस्टेडियम तो उसका उन्होंने उद्गाटन किया है आप फोटोग्राफ देख रहे हैं सवाल यह हो सकता है कि बिरसा मुंडा हौकी स्टिडियूम कहां पर उसका उद्गाटन किया गया है ओडिसा की बात कर ले राजधानी का है भवनेश्वर मुखमती नवीन पतनायक है गवर्नर कौन है? गनिश शिलाग अगला कोशन लेते हैं मारिपूर में ग्रह मंत्रिया मिश्षा ने पोलो खिलारी की 120 फिट उची प्रतिमा का अनावरन किया तो यह प्रतिमा किस जिले में अस्थापित की गई है वहां के? मारिपूर के? आंसर होगा है इंफार गिर्मंत्रिया मिश्षा ने यह 6 जन्वरी को इस प्रतिमा का अनावरन किया इसको लॉंच किया है मारिचिन पोलो कॉंपलेक्स में घोड़े पर सवार एक पोलो खिलारी की 120 फिट उची यह प्रतिमा है देखें मनीपूर जो है वहां पर ये खेल बहुत जड़े खेलारी क्या पोलो और ये भी माना आता है कि इस खेल का जन्वस्था जो है मनीपूर हो सकता है तो ये एक मूर्थी इसी वज़से अस्थापित के गए हैं वहां जन्मानस में पोलो बहुत ही रचा भसा है जैसे आपके दिल में किरकट होगा खेल पर, तो वहाँ पर पोलो काफी मशूर है, आगे बढ़ते हैं अगला कोशन लेते हैं, ग्रिह मंतिन अमिश शाह ने पुरवत्तर के सबसे उचे तिरंगे का नावरेंट किया, तो यह मड़पूर के किस जिले में अस्थापित किया गा तो पुरवत्तर का यह सबसे उचा जंडा कहला आएगा, ठीक है, मड़िपूर की बात कर रहे थे हम, राजधानी का इमफाल, गवर्नर, लाग गनेशन, मुखमाद्र कोण है, इन्बिरेंसिंग, अब बहुत ही इंपार्टन कोशन है, UGC ने विदेशी उनिवर्सिटी को भारत में, कैंपस अस्थापित करने के अनुमती देने के लिए ड्राफ्ट जाड़ी किया, तो इसके तहड़ कितने वर्षों की मजूरी दी जाएगी, विदेशी जो इनुवर्सिटी है, उसको कैंपस कितने वर्षों के लिए खोलने की अनुमती दी जाएगी, आंसर का 10 तो UGC यानि University Grant Commission तो उसने Foreign University को यानि विदेशी University के यहां पर स्थापित करने के लिए Campus को इसके लिए Draft जारी किया है कि विदेशी जो University है उसके Campus इंडिया में खोल सके और उसको 10 साल की एक साथ अनुमत्य दी जाए और जनता से इस पर राय मांगेंगे हैं आप भी राय दे सकते हैं UGC की वेबसाइट पर चले जाए है और वहां पर दे सकते हैं तो 18 जन्वरी तक इस पर राय मांगें गई हैं तो इसके तहट यह होगा कि जो Foreign University अगर इंडिया में Campus खोलना चाते हैं तो वो खोल सकते हैं ठीक है कुछ खास्त रखे नियम वगर भी पनाएगे हैं ताकि कोई उल जलूल University यहां पर न खुल जाए कोई फरजी वारा न हो इसके लिए तमाम कोशिशे की गई हैं जैसे जिनकी ranking बहुत बहतर होगी वैसे ही University के Campus इंडिया में खोले जाएंगे सवाल यह है कि आखिर सरकार ऐसा क्यों कर रही है विदेशी Campus को यहां पर स्थापित करने की कई वज़े हैं एक तो education सरकार यह चाहती है कि यहां बहतर हो हाला कि यह कोशिश इंडिया के जो educational institute है उन सब में भी हो सकती है सरकार की लेकिन सरकार नहीं फैसला किया कि बहरी institute के campus यहां पर खोले जाएं इसे खास बात ही है कि विदेशी मुत्रा काफी बचेगी भारत को वैश्वक सिक्षा के गंतवे के रूप में बढ़ावा देने के लिए यह किया जा रहा है काम विदेश मतले के आकर देखें तो वर्ष 2022 में यानि पिछले साल करीब 13 लाख स्टूडेंट विदेश में पढ़ रहे थे और आर्बे के अनुसार वर्ष 2021-22 जो financial year था उसमें पांच बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ था भारत का तो कोशिश यह है सरकार की कि इंडिया में campus हो तो यहां के बच्चे बाहर जाने के बजाए यहीं के campus में पढ़ना पसंद करें ऐसी कोशिश अब देखते हैं आगे क्या होगा तो UGC ने यह प्रावधान किया है कोशिश किया है तो राय मांगी गई है दोस्तों और भी कई कोशन है उसको कल मैं content में देदूँगा वीडियो में देदूँगा कैसा लगा ज़रूर बताना आप सब और membership देख सकते हो इस सुटर के description में और book तो available है आप सब के लिए मिलते हैं कल morning को